नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रोहित, आपके अपने YouTube channel Rohit revolutionary farmer में आपका स्वागत है। तो आज 9 जून की सुबह में ये आपको जो पहले इलेक्ट्रेशन की जोटी है चार दांत, इसकी मिल्किंग दिखाई जा रही है, जो जो कि इसकी कल शाम को भी लाइव मिल्किंग आपको दिखाई गई थी।
ठंडा दे बाल्टी। भाई एक बढ़ना बैठ गई।
आज सुबह छः जून नौ जून छः बजकर सताईस ए एम पर इसका दूध निकाला जा रहा है। तो आप इस वीडियो की लाइव मिल्किंग देख सकते हैं, जो कि फोर सेल के लिए अवेलेबल कराई जा रही है। ये देखो खाली बाल्टी भी दिखा दी गई है लकाड़ू। बहुत ही शानदार मुर्रा पशुधन है, जो तकरीबन पंद्रह दिन की ब्याई हो चुकी है और इसके नीचे मेल काप है, जो कि पहले इलेक्ट्रेशन की जोटी है, चार दांत। जो भी हमारे इंटरेस्टेड वायर्स हैं वो छियासी पिचासी चौरासी पचास अठारह पर कांटेक्ट कर सकते हैं और अगर उनको कोई और डिटेल्स लेनी हो तो वो भी इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल कर सकते हैं। फर्स्ट लैक्टेशन के अंदर इतना दूध बहुत ही कम देखने को मिलता है और अभी तकरीबन ये दो या ढाई किलो दूध बिल्कुल आराम से बढ़ाएगी, जो कि इसका छटाव होना शुरू हो गया है।
गाड़ी काट भाई पहला।
इस प्रकार का पशुधन हमें बहुत ही कम देखने को मिलता है। तकरीबन तकरीबन 20 किलो दूध के करीब ये जोटी जाएगी पहले लैक्टेशन के अंदर और आगे चलकर बहुत ही अच्छा दूध रिकॉर्ड कराएगी। और इसका काफ़ी रीजनेबल प्राइस रखा गया है, डेढ़ लाख रुपए इस जोटी का प्राइस रखा गया है। ये आप इसकी धार देख सकते हैं, किसी प्रकार की कोई पाटमादार छर्रा वगैरह नहीं है इस जोटी को, बिल्कुल गोलदार है, जो कि गांव Karoda में MAMAN SINGH DAIRY FARM पे स्थित है।
ये देखो तकरीबन तकरीबन तीन किलो दूध के करीब इसके अगले थनों का दूध है। बहुत ही शानदार। ये देखो पिछले थनों की धार भी काफ़ी अच्छी है। और सुबह साढ़े छः बजे का टाइम हो रहा है, जो कि नौ जून को इसकी लाइव मिल्किंग चली हुई है। जो भी इस मुर्रा पशुधन के को खरीदने के इच्छुक हैं, वो छियासी, पिचासी, चौरासी, पचास, अठारह पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ये देखो, इसकी लंबाई तो काफ़ी शानदार है, जो कि एक मुर्रा पशुधन के लिए बहुत ही ज़रूरी है। ऊंचाई मायना नहीं रखती, लेकिन जिस पशु की लंबाई होगी, वो पशु दूध का भी प्रदर्शन बहुत अच्छा करेगा। आगे चलकर ये जोटी बहुत ही अच्छा दूध निकालेगी, जो कि अभी तो सिर्फ़ चार दांत ही है। ये देखो, इसकी हाइट लेंथ काफ़ी शानदार है। पहले इलेक्ट्रेशन के अंदर इतनी हाइट लेंथ देखनी बहुत ही कम मिलती है। बहुत ही शानदार। और दोस्तों, जो दुनिया का घी लाइन का एकमात्र मुर्रा बुल विराट है, उसके सीमन हिसार, भिवानी और कुछ एक राजस्थान के एरिया में भी अवेलेबल करा दिए गए हैं। महाराष्ट्र, पंजाब, गुजरात और तकरीबन हरियाणा में तो हर एक जगह ही सीमन विराट बुल के अवेलेबल करा दिए गए हैं। और जो हमारे विराट के सीमन खरीदने के इच्छुक हैं, वो भी इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, उनका नंबर ले सकते हैं छियासी, पिचासी, चौरासी, पचास, अठारह और नब्बे, तिरपन, उनसठ, साठ, बीस पर कांटेक्ट करके इन सीमन के बारे में फुल डिटेल्स ले सकते हैं, जिसकी निन्यानवे प्रतिशत कटड़ी पैदा होती हैं। और विराट की माँ का दूध का रिकॉर्ड तेईस किलो दो सौ ग्राम एच एल डी बी में है और दो किलो दो सौ साठ ग्राम घी का रिकॉर्ड है, जो कि अब तक दुनिया की सबसे ज़्यादा घी देने वाली भैंस मानी गई है, जो कि जो कि ये भी गांव Karoda में MAMAN SINGH DAIRY FARM पे स्थित है। ये देखो, बच्चे के लिए भी दूध छोड़ दिया गया है।
एक किलो, दो किलो, तीन किलो, चार किलो, पाँच किलो, छः किलो, सात किलो
तू गाल दे भाई।
और आठ किलो और ये तकरीबन सवा आठ किलो दूध बहुत ही शानदार।